चलो, एक गैल्वेनोमीटर है जो 50 ओम रेजिस्टेंस 25 डिवीजन है, मतलब एक गैल्वेनोमीटर है। चलो एक गैल्वेनोमीटर बना लेते हैं। ये हम लोग के पास गैल्वेनोमीटर है जिसकी खुद की जो है रेजिस्टेंस 50 ओम है। This is the resistance of the galvanometer. Resistance को मैं जी से डिनोट कर दिया हूँ। ये करंट 2.1 गिव ए डिफ्लेक्शन, ठीक है, वन डिवीजन, मतलब आप देखे होगे रियल लाइफ में, अपने लैब में, स्कूल में देखे होगे, तो वन डिवीजन डिफ्लेक्शन के लिए 2.4 एम्पियर करंट इसको चाहिए। तो पूरा रीडिंग के लिए, फुल डिफ्लेक्शन के लिए कितना करंट चाहिए वो निकाल लेते हैं। तो कितने डिवीजन्स हैं वो डिसाइड करेगा ना। तो ये कहता है कि 25 डिवीजन्स है, तो वन डिवीजन में इतना है, तो 25 डिवीजन में कितनी करंट ले रहा होगा। तो करंट जो यहाँ से जो आई जी, गैल्वेनोमीटर में करंट आई जी जो फ्लो होगी वो 25 मल्टीप्लाइड बाई वन डिवीजन में 4 इंटू टेन की पावर माइनस फोर है, तो 25 में इतना हो जाएगा, मतलब ये आ जाएगा 100 और 10 की पावर माइनस टू एम्पियर। तो ये जो है that is total current flow in the galvanometer, जिसे वह पूरा डिफ्लेक्शन देता है, पूरी रीडिंग देती है, देता है ये। तो convert the galvanometer into volt meter. अब इस गैल्वेनोमीटर को मुझे वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करना, तो गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में कैसे कन्वर्ट करते हैं भाई? गैल्वेनोमीटर के ये हमारा रहा गैल्वेनोमीटर, और इसके वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम इसके सीरीज में रेजिस्टेंस लगा देते हैं, ठीक है। ये रेजिस्टेंस आर लगा दिया मैं, और गैल्वेनोमीटर में अब ये पूरा जो डिवाइस है डॉट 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 डॉट, ये पूरा डिवाइस वो वोल्ट मीटर की तरह काम करेगा, ठीक है। कहीं सर्किट में ले जाके पैरेलल में लगा देंगे तो वो वोल्ट मीटर की तरह का गैल्वेनोमीटर 25 वोल्ट, मतलब जो नया वोल्ट मीटर बना, ये डॉट डॉट डॉट, ये पूरा डॉट डॉट वाला ये सर्कल है, ये पूरा वोल्ट मीटर बन गया। और इसकी जो रीडिंग है पॉइंट वन और पॉइंट टू के बीच जो पोटेंशियल का डिफरेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस पॉइंट 25 वोल्ट, मतलब वी वन और वी टू ट्वेंटी फाइव वोल्ट की रीडिंग आ रही है। आ रहा समझ में भाई? वोल्ट मीटर का कन्वर्ट कर रहे हो तो वोल्ट मीटर जब बना रहे हो तो वोल्ट मीटर वोल्टेज मेजरमेंट करता है, वोल्टेज मेजरमेंट करेगा तो उसका अपना रेंज होगा ना, वो रेंज 25 वोल्ट की है। तो it should be connected with resistance. तो कितना रेजिस्टेंस मैं कनेक्ट करूं ये वाला जिससे ये वोल्ट मीटर बन जाए, उसी की कैलकुलेशन करनी है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो इस क्वेश्चन को करने का दो तरीका है, पहले तो डायरेक्ट ओम्स लॉ भी लगा सकते हो और, अ, किरचॉफ्स लॉ से भी कर सकते हो। तो किरचॉफ्स लॉ मुझे बहुत अच्छा लगता है तो पहले उसी से कर देता हूं मैं। चलो यहां से <clears throat> टेन की power minus two ampere current flow हो रहा है। ये जो सर्किट है, ये ये गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है और ये रेजिस्टेंस आर जो हम लोग कल कनेक्ट किए हैं, ये गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है जो कि दिया होगा। ये रेजिस्टेंस आर हम कैलकुलेट किए हैं और यहाँ से हम करंट आई भेज रहे हैं जो कि टेन की पावर माइनस टू एम्पियर है और इस पॉइंट इस पॉइंट वन और पॉइंट टू के बीच का जो पोटेंशियल का डिफरेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस वो 25 वोल्ट है। तो यहाँ से करंट कुछ ऐसे जा रही है, सीरीज में करंट चेंज नहीं होगा तो आई ही सब जगह रहेगी। गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस यहाँ दिया हुआ होगा, ठीक है, गैल्वेनोमीटर रेजिस्टेंस 50 है, तो ये यहाँ से 50, ये 50 ओम रेजिस्टेंस है। तो चलो किरचॉफ्स लॉ लगा देते हैं, यहाँ से चलते हैं, सारे voltage up and down note करते हैं। तो वोल्टेज V1 आगे बढ़ के करंट की डायरेक्शन में माइनस करंट आई गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस 50 से मल्टीप्लाई कर दो और माइनस करंट आई हमें रेजिस्टेंस चाहिए इज इक्वल टू, यहाँ से पहुँच गए वोल्टेज V2 पे, तो V1 minus V two is equal to I common हो गया और 50 प्लस आर ये आ गया। तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा अब V1 minus V two potential difference, ये है 25 और आई की वैल्यू 10 की पावर माइनस टू है, तो ये आ जाएगा 50 प्लस आर। तो यहाँ से कैलकुलेट कर लो, ये आ जाएगा 2500 और ये आ जाएगा 50 प्लस आर। तो आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी चौबीस सौ पचास ओम, ठीक है। ये वाली जो चीज़ है यहाँ से देखो, आ, मतलब डी ऑप्शन हमारा कनेक्ट है। ऑब्वियसली पैरेलल में चौबीस सौ पचास ओम कनेक्ट करेंगे सीरीज में, ठीक है। ये दो ऑप्शन मतलब ये दोनों सेम है, ठीक है, तो दोनों सेम है, चौबीस सौ पचास ओम इन सीरीज चौबीस सौ पचास, तो कोई बात नहीं, इसमें से दोनों सही कर लो, और ये गलत है और ये गलत है। तो यहाँ जो शंट है वो, वो क्लियर नहीं कर पा रहा है, इसको ओम्स लॉ से भी कर सकते हो। इस सर्किट पे डायरेक्ट ओम्स लॉ लगा दो, इस सर्किट, ये, ये पूरा सर्किट है, इस पे direct V is equal to I R लगा दोगे तभी भी सॉल्व हो जाएगा। तो वोल्टेज आ जाएगा 25 और करंट आई और रेजिस्टेंस G प्लस आर आ जाएगा। यहाँ से 25 करंट की वैल्यू ये 25 है ना, तो ये 25, ये यहाँ से 25 है, ये, ये आ जाएगा 25 और ये आ जाएगा आई टेन की पावर माइनस टू और ये आ जाएगा 50 प्लस आर. तो या यहाँ से इसको सॉल्व कर लोगे तो आर की वैल्यू डायरेक्ट कैलकुलेट कर जाएगी। ये सेकेंड मेथड है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। मतलब इसको इस टाइप के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं आपसे। अब दोनों मेथड आप याद रखो मेरे हिसाब से।